Of you, आप सभी का स्वागत है। मैं Sanjay Sharma, SUCCESS MANTRA BY DEEPAK RAI के इस ऑनलाइन प्रोग्राम में मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। चलिएगा, आवाज़ और विजुअलिटी सारी चीज़ें स्पष्ट हैं और हम लोग टॉपिक डिस्कस कर रहे थे भारत का भौतिक स्वरूप, यानी भारत के भौतिक भूगोल पर हम लोग चर्चा कर रहे थे। और जब हम भारत के भौतिक भूगोल पर जब हम लोग टॉपिक को डिस्कस कर रहे थे तो वहाँ पर आप लोगों ने देखा था कि जो मैंने आपको टॉपिक यहाँ पर लिया था भारत के भौतिक भूगोल पर, उसमें पहला टॉपिक मैंने पर्वत वाले पार्ट को लिया था, भौतिक स्वरूप, पर्वत, नदियाँ, पठार, दर्रा, झील और जलप्रपात पर हमें चर्चा करना है। ये पांच डायमेंशन होगा, लगभग पांच क्लास होता है इस पर। तो ये बातें आप समझिएगा, पर्वत, नदियाँ, पठार, दर्रा, झील, जलप्रपात। तो इसमें जो मैंने आपको यहाँ पर जो मैंने आपको टॉपिक डिस्कस किया था, मैंने बताया था भारत के भौतिक स्वरूप में कि उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र, मैदानी भाग, प्रायद्वीपीय भारत और तटीय एवं द्वीप वाले पार्ट पर मैंने आपसे चर्चा किया था कि भारत को चार भौतिक प्रदेशों में डिवाइड किया गया है। India will be divided into four physical part. Bharat को चार भौतिक प्रदेशों में, चार भौतिक भागों में भारत को डिवाइड यानी विभाजित किया गया है। और वो जो चार भाग मैंने आपको बताया था, वो चार भाग उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र बताया था, मैदानी क्षेत्र बताया था, फिर प्रायद्वीपीय भारत बताया था, फिर तटीय एवं द्वीपीय वाले पार्ट को हमने आपको डिस्कस किया था। इसके बाद दोस्तों भारत को चार भौतिक प्रदेशों में विभाजित किया गया है, लेकिन एनसीईआरटी मित्रों छह उपभौतिक प्रदेशों में डिवाइड करता है। और उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र, उत्तर का मैदानी क्षेत्र और प्रायद्वीपीय क्षेत्र और रेगिस्तानी क्षेत्र और फिर तटीय क्षेत्र एवं द्वीपीय क्षेत्र को मैंने आपको बताया था। तो यहाँ तक आपका क्लियर हो गया था। इसके बाद के जब मैं आपको डायमेंशन लेकर के चला था तो उस डायमेंशन पर मैंने आपको बताया था कि ट्रांस हिमालय, ट्रांस का मतलब होता है के पार, अर्थात के पार का मतलब क्या होता है, अर्थात हिमालय के पार, तो काराकोरम, लद्दाख और जास्कर। तो काराकोरम, लद्दाख और जास्कर को कहा जाता है ट्रांस हिमालय। और इसी काराकोरम पर ही भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी पाई जाती है। उस सबसे ऊंची पर्वत चोटी को क्या कहा जाता है, मैंने आपको यहाँ पर बताया था ट्रांस हिमालय। और काराकोरम पर ही भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी अर्थात यहाँ पर केटू गाडविन कहा जाता है, केटू गाडविन आस्टिन कहा जाता है। छियासी ग्यारह मीटर की ऊंचाई है। और चूंकि ये ग्रेनाइट चट्टानों से निर्मित होती है, तो ग्रेनाइट चट्टानों से निर्मित होने की वजह से यहाँ पे बर्फ जो होता है बर्फों का ढेर भी पाया जाता है और वो रुकता भी है, जिसकी वजह यही वजह है कि हिमालय की नदियां सतत वाहिनी होती है। क्योंकि हिमालय की नदियों में हमेशा जो होता है पानी का प्रवाह होता रहता है। जो हमेशा पानी का प्रवाह होता है वो क्यों होता है, तो इसी वजह से बर्फ के बर्फ से ढकी रहती है, इस वजह से होता है। इस बात को लिखिएगा। और ये ट्रांस हिमालय का, का जो आगे वाला पार्ट है ये कैलाश श्रेणी है जो तिब्बत यानी चीन के क्षेत्रों में पाई जाती है। अब यहीं पर जो काराकोरम था इस पर हिस्पर, बियाफो, बाल्डोरा जैसे बड़े बड़े ग्लेशियर पाए जाते हैं। इस टॉपिक को मैंने आपको डिस्कस किया था। श्योक नदी काराकोरम और लद्दाख के बीच में प्रवाहित होती है, ये बात भी मैंने आपको डिस्कस कर दिया गया था। ये केटू गाडविन आस्टिन भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी, जिसकी ऊंचाई याद रखिएगा छियासी ग्यारह। चूंकि मैं आप भी आपको मैं माउंट एवरेस्ट पढ़ाऊंगा तो वहां पे ये बातें आपको निकल करके फिर एक बार आएंगी। अब आगे चलिएगा, ये चीजें मैंने बताया भारत की उत्तर से दक्षिण की तरफ पर्वत श्रेणियों को विस्तारित करिए। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, बृहद हिमालय, मध्य हिमालय और शिवालिक पर्वत श्रेणियां, ये उत्तर से लेकर के दक्षिण की तरफ पर्वत श्रेणियों का श्रृंखलाएं थी जिसपे मैंने आपसे बातें किया। लद्दाख दुनिया की सबसे तीव्रतर ढाल वाली, ये चीजें आप याद रखिएगा। यहाँ तक की बातें आपको समझ में आ गया था। और यहाँ पर फिर मैंने बताया था ये वाला पार्ट दैट इज कॉल्ड ये बृहद हिमालय। बृहद हिमालय का निर्माण ओलिगोसीन काल में हुआ था। और ये जो आप देख रहे होंगे डी एम एम, डाफला मिरी आबोर मिसमी। और यहाँ पे जब आप आ जाएंगे तो पटकोई की पहाड़ी, ये बेसिकली जो है ये अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड के क्षेत्रों में पाई जाती है। और नागा की पहाड़ी नागालैंड में पाई जाती है। लैमाटोल की पहाड़ी मणिपुर में पाई जाती है। और अब इसके बाद ये बातें मैंने आपको बता दिया था। बराई की पहाड़ी असम और मेघालय के क्षेत्रों में पाई जाती है। और यहाँ पर जब आप आएंगे तो ये मध्य हिमालय, मध्य हिमालय दोस्तों कई छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड है, यानी मध्य हिमालय किस किस के बीच में है ये भी प्रश्न पूछता है। तो शिवालिक और बृहद के बीच में मध्य हिमालय पाया जाता है। और इस मध्य हिमालय का निर्माण मायोसीन काल में हुआ था। और इस बात को याद रखिएगा, पीर पंचाल, धौलाधर, नागटीवा, महाभारत इसकी पर्वत श्रेणियां हैं। ये ये कटा पिटा है दोस्तों, ये छोटे-छोटे पार्ट में क्या है, ये कटा पिटा है जो छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड है। तो ये जो है आपका छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड है, ये चीजें आप याद रखिएगा। तो ये बात मैंने आपको बता दिया था। और ये बाहर वाला जो पार्ट आपको देखने को मिला दैट इज कॉल्ड शिवालिक की श्रेणियां। और इस शिवालिक श्रेणियों का जो निर्माण हुआ था ये प्लायोसीन काल में हुआ था। गिरिपदीय हिमालय का भाग है और ये सबसे नवीनतम पर्वत श्रेणी है। पॉइंट भी क्लियर।
ये बात मैंने आपको क्या कर दिया था, इसको क्लियर कर दिया था। ये बातें आपको ध्यान रखना है। अब इसके आगे की जब हम बात करेंगे तो इसके आगे की तरफ हम लेके चलेंगे, ये चीज़ें आप याद रखिएगा, ये बातें आपको क्लियर हो गया। अब सवाल आता है मुद्दे की, और उस मुद्दे की सवाल क्या आता है, काराकोरम लद्दाख को मैंने डिस्कस किया था, और ये है आपका लद्दाख दुनिया की तीव्रतर ढाल वाली चोटी, और इसको याद रखिएगा लद्दाख और जास्कर के बीच में सिंधु नदी प्रवाहित होती है। अगला फैक्ट आप यहीं पर लिखिएगा कि कुल्लू घाटी किसके बीच में पाई जाती है, तो कुल्लू घाटी देखिएगा, कुल्लू घाटी पीर पंचाल और धौलाधर श्रेणी के बीच में पाई जाती है। पीर पंचाल ये पूछा गया प्रश्न है, और धौलाधर श्रेणी के बीच में पाई जाती है। पहला पॉइंट, ये चीजें आप लिख लीजिएगा, ये भी प्रश्न आपसे पूछा जाता है। अब सवाल आता है इसके आगे वाले पार्ट पर, जिस पार्ट को मैं लेकर के चल रहा हूं, केटू भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है, लिख लीजिएगा। और यहीं पर मैं लिखा रहा हूं केटू, जिसको कहा जाता है गाडविन आस्टिन, भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। यहां से तीन बातें पूछा जाता है, तीनों बातें आप लिख लीजिएगा, आगे आपको काम देगा। भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी, मैं अभी इसको पहले, पहले आपको डिस्कस करता हूं, फिर मैं इस टॉपिक को लिखा दूंगा। तो आप यहां पर चलिएगा, मैं आपको लेके चलता हूं आपको PC पर, और वहां से मैं क्लास को आपको कंटिन्यू करता हूं। देखिएगा यहां पर आइएगा और यहीं पर आपकी पूरी बात आपको क्लियर कर देंगे, एक एक चीज आपका क्लियर हो जाएगा। देखिएगा, अब समझिएगा, ये देख रहे होंगे, ये that is called greater Himalaya लिखा हुआ है, ये लिखा है ना। अब समझिएगा, ये जब आप यहाँ पे देखोगे आप, समझिएगा, दैट इज कॉल्ड बृहद हिमालय। देखिए हिमालय का एक पार्ट मिलेगा नंगा पर्वत और एक को बोलाता है नामचा बरवा पर्वत। तो जो यहाँ वाला पार्ट है, जो इसका सबसे पूर्वी भाग है, इसको बोलाता है नामचा बारवा, इसको बोलते हैं नामचा बारवा, पहला पॉइंट। और यहां पर जो मिलेगा दैट इज कॉल्ड नंगा पर्वत, यानी हिमालय जो है ये नंगा पर्वत से लेकर के नामचा बरवा पर्वत श्रेणी तक क्या है, विस्तारित है। हिमालय जो है ये नंगा पर्वत से लेकर के नामचा बरवा पर्वत श्रेणी तक ये क्या है, मतलब ये फैला हुआ है। पहला पॉइंट। इस पर भारत की नहीं पूरे विश्व की सबसे ऊंची चोटी पाई जाती है, that is called Mount Everest. Mount Everest, Mount Everest ये जो है आपका, यहां पर इस बात को लिखिएगा, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई जो है अट्ठासी अड़तालीस मीटर है। पहला पॉइंट। यह विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। लिखिएगा, विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी, विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। कहां पाया जाता है? नेपाल में पाया जाता है। इस वजह से नेपाल में पाया जाता है। नेपाल में इसे सागर माथा के नाम से जाना जाता है। क्लियर हो गया? तो विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी। अब देखिएगा, मैंने सीरीज आपको बताया, यहां पे आपको मिलेगा नामचा बरवा, यहां मिलेगा माउंट एवरेस्ट। ये वाला part that is called Sikkim. यहां पर एक पर्वत चोटी पाई जाती है जिसको बोलते हैं कंचनजंघा। इसको क्या बोलते हैं?
कंचनजंगा। यह कंचनजंगा जो है यह सिक्किम और यह सिक्किम और यहां पे है नेपाल और इधर है सिक्किम, सिक्किम और नेपाल के बॉर्डर पे पाई जाती है। तो भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन है? किसकी? हिमालय की। तो हिमालय की भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी अगर पूछे, हिमालय की भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी, तो उसको क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं हिमालय की भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी को क्या कहा जाता है? दैट इज कॉल्ड, ये है सिक्किम और ये, ये, ये है सिक्किम। तो हिमालय की भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी, तो हिमालय की भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी की जब हम बात करेंगे तो ये है आपका कंचनजंगा। क्लियर है? जिसकी, इसकी हाइट की अगर हम बात करेंगे तो पचासी छियासी मीटर है, मीटर में ये अट्ठासी अड़तालीस। और केटू वाले की हाइट मैंने कल आप लोगों को बताया था कि केटू की जो हाइट होती है वो कितनी होती है? छियासी ग्यारह मीटर। तो ये छियासी ग्यारह, ये पचासी छियासी मीटर और ये आपका है अट्ठासी अड़तालीस। तो सर्वाधिक कौन है? Mount Everest. भारत की सबसे ऊंची पूछेगा तो केटू है, याद रखिएगा। और अगर आपसे पूछ दे कि हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, तो हिमालय की सबसे ऊंची चोटी अगर आपसे प्रश्न में पूछ दे तो इस बात को आप याद रखिएगा। हिमालय की सबसे ऊंची पर्वत चोटी भारत में तो, तो कंचनजंगा है और हिमालय की सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट है। एक प्रश्न और बनता है, एवरेस्ट पर पहुंचने वाले पहला व्यक्ति कौन था? जुंको तेबई। तो याद रखिएगा जुंको तेबई, जुंको तेबई फर्स्ट थे जो हिमालय पे चढ़े थे, पहला व्यक्ति। भारत के वो कौन थे जो, जो पहुंचे थे हिमालय पे? तो बछेंद्री पाल, फर्स्ट इंडियन। और याद रखिएगा दो बार चढ़ने वाले हिमालय पे कौन है? तो टू टाइम्स, दो बार हिमालय पे चढ़ने वाले का नाम पूछेगा तो that is called Santosh Yadav. Santosh Yadav महिला है। ये सभी प्रश्न आपसे पूछे गए हैं और ये सभी के सभी प्रश्न आपसे कई बार आपसे पूछे जाने वाले प्रश्न हैं, जहां से प्रश्नों की श्रृंखलाएं आपसे शुरू होती है। तो देखिएगा ये है आपका दोस्तों, ये है आपका कंचनजंगा। इसके बाद जो पर्वत श्रेणियां मिलता है उसको बोलते हैं मकालू।
मकालू, और इसके बाद होता है मनसालू, और याद रखिएगा, और इसके बाद नंदा देवी पर्वत मिलता है जो उत्तराखंड में है। नंदा देवी ये उत्तराखंड में है। और इसके बाद आपका नंदा देवी के बाद ये चीजें आपका आ जाएगा, नंदा देवी एंड स्वर्ण डॉट डाटा आपका आ जाएगा। तो ये कई बार पूछता है कि जो है हिमालय की पर्वत श्रेणियों को उत्तर से जो है यहाँ से बोलेगा, उत्तर से ये इसको बोलेंगे पश्चिम से पूरब की तरफ, या कई बार बोलेगा पश्चिम से पूरब या पूरब से पश्चिम की तरफ आप मिलाइए। देखिए ट्री लाइन का मान, ट्री लाइन का जो मान होता है, ये भी प्रश्न बनता है कि ट्री लाइन का मान क्या होता है। ट्री लाइन का मान यानी ट्री लाइन का जो मान मतलब पर जो ट्रीज होती हैं वो ट्री लाइन का मान जो पूरब से पश्चिम की तरफ कम होता है, पूरब से पश्चिम की ओर कम होता है। ये बात भी आप याद रखिएगा, ये भी बातें आपसे कई बार प्रश्नों में पूछा जाता है। ये बातें समझ में आ गया। अब इसके बाद आपका आता है तो बृहद हिमालय पर बड़ी बड़ी चोटियां पाई जाती हैं, और काराकोरम पे क्या था, बड़े बड़े हिम के ग्लेशियर आपके क्या हो रहे थे यहाँ पर, बड़े बड़े हिम के जो ग्लेशियर थे वो आपके बड़े बड़े हिम के ग्लेशियर क्या हो रहे थे यहाँ पर पाए जाते थे। तो ये चीज़ें आपको क्या करना है, ये चीज़ें आपका याद रखना है। अब इसके बाद के प्रश्न आपके और बनते हैं, इसके बाद वाले प्रश्नों को मैं देखूंगा जब, तो इसके बाद के जब प्रश्नों को लेंगे हम, तो इसके बाद के प्रश्न को जब हम आप देखेंगे तो ये चीज़ें आप याद रखिएगा। इसके बाद की बातें जब हम देखेंगे तो अगली बातों को मैं आपको यहीं पर समझा देता हूं। और इस जब आप अगली बातों को जब आप लेंगे तो ये है आपका मध्य हिमालय, और मध्य हिमालय में जो है ये आपका घूमने वाला स्थान होता है, कुल्लू हुआ, मनाली हुआ, तो ये सब चीज़ें जो है आपको यहाँ पर जो है आपको देखने को मिलेगा, जो आप यहाँ पे जो है आपको देखोगे तो हालांकि ये बृहद हिमालय में नहीं है, यहाँ पे कुल्लू मनाली वाला एरिया आपको इसी मिलेगा। कुल्लू वाला क्षेत्र जो है जो मैं आपको बता रहा था, कुल्लू ये, ये पीर पंचाल है, और यहाँ पर है आपका ये धौलाधर है, इन्हीं के बीच में ये धौलाधर है, ये चीज़ें मिलेगा। और इसके बाद आपको जो मिलेगा उसको बोलते हैं शिवालिक की पर्वत श्रेणियाँ। और शिवालिक वाले पार्ट को भी मैंने आपको क्या कर दिया था, डिस्कस कर दिया था कि शिवालिक आपका क्या है, गिरिपदीय का उदाहरण है। ये बातें मैंने आपको, इतनी बातें मैंने आपको बता दिया था। कहाँ तक लिखाया था मैं, उस बात पर भी क्या करते हैं हम आपको लेकर के चलते हैं कि हमने लिखाया कहाँ तक था आपको, तो उस बात को भी आप मैं क्या करता हूँ लेके चलता हूँ। तो कहाँ तक लिखाए थे इस बात को मैं आपको लिखवा दूँ ताकि आपके ये प्रॉब्लम्स आपके न रहें। तो हेडिंग डलवा करके मैं वो बातें भी आपको लिखवा देता हूँ। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, बृहद हिमालय, ये केटू गाडविन आस्टिन भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी, ये मैंने लिखा दिया था। और ये आता है माउंट एवरेस्ट वाला, लिखिएगा माउंट एवरेस्ट, लिखेगा माउंट एवरेस्ट से जो, जो थोड़ी थोड़ी छोटी बातें मैं आपको यहाँ पर लिखा देता हूँ। माउंट एवरेस्ट कहा जाता है और माउंट एवरेस्ट लिखिएगा विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी, मैंने आपको पढ़ा दिया है, लिखा दे रहा हूँ। विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी अट्ठासी अड़तालीस मीटर और माउंट एवरेस्ट हो गया, जो नेपाल में स्थित है। नेपाल में इसे सागर माथा के नाम से जाना जाता है। इसे नेपाल में सागर माथा के नाम से जाना जाता है। अब इसके बाद चलिएगा माउंट एवरेस्ट के बाद ये है आपका माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहले व्यक्ति देखिएगा जुंको तेबई, जापान के थे। दूसरा पॉइंट लिखिएगा, प्रथम भारतीय, फर्स्ट भारतीय जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पर चढ़ा, बछेंद्री चंद्रपाल। ये पूछा गया है टू टाइम्स चढ़ने वाली भारतीय, टू टाइम्स संतोष यादव, ब्रैकेट में लिख लीजिएगा महिला है। ये चीज़ है आपको याद रहेगा, माउंट एवरेस्ट। बातें मैंने करा दिया। अगला बात लिखिएगा कंचनजंघा। कंचनजंघा लिखिएगा भारत और लिखिएगा सिक्किम और, ऐसे लिखिएगा और अच्छा रहेगा, सिक्किम और नेपाल की सीमा पर स्थित है, सीमा पर स्थित है। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट आप लिखिएगा, ये सिक्किम और नेपाल की सीमा पर स्थित है। और अगला लिखिएगा, ये हिमालय की भारत में सर्वोच्च चोटी है, पचासी छियासी मीटर। ये भी चीज़ आप याद रखिएगा। कंचनजंघा सिक्किम और नेपाल की सीमा पर है। ये कंचनजंघा वाला पार्ट भी मैंने आपको क्लियर कर दिया। अब इसके बाद प्रश्न बनता है, केटू वाला मैंने लिखा ही दिया था, केटू गाडविन ऑस्टिन भारत की सबसे ऊंची चोटी है, नोट करके लिख लीजिएगा। केटू गाडविन ऑस्टिन भारत की सर्वोच्च चोटी है, ये चीज़ है। और कई बार सीरीज पूछता है तो सीरीज वाला भी लिख लीजिएगा। नंगा पर्वत, कॉमा करके लिखिएगा, नंदा देवी, मकालू, मकालू के बाद आप यहाँ पे देख लीजिएगा मनसालू है, मनसालू पहले, मनसालू, एवरेस्ट और नंदा देवी, मनसालू, एवरेस्ट, मकालू, फिर लिखिएगा कंचनजंघा, और फिर इसके बाद कामा करके लिखिएगा नामचा बरवा।
श्रेणी। और हेडिंग बना ले, ये जो सीरीज आपको लिखा गया है पर्वत श्रेणियां ऊंचाई चोटी, चोटियों के हिसाब से, चोटियों को, चोटियों को पश्चिम से पूरब की तरफ, ये चीज़ है मैंने आपको लिख दिया। ये पूरा आपका क्लियर हो जाता है। इसके बाद आपका जो है, जो मैंने आपको सभी बातें शिवालिक वाली बातें मैंने आपको लिखाया ही था, या देख लेता हूँ लिखाया था कि नहीं लिखाया था। अगर नहीं लिखाया हूँ तो आपको मैं करा दूंगा। शिवालिक वाली बातें मैंने नहीं लिखाया है शायद, देख लेता हूँ। ये शिवालिक वाली बातें मैंने आपको लिखाई दिया था, तो ये चीज़ें मैंने आपको पूरा आपका कंप्लीट करा दिया। तो हिमालयन सिस्टम जो है ये आपका पूरा मैंने आपको कंप्लीट कर दिया। अब समझिएगा, हिमालय का पार्ट आपका मैंने कंप्लीट कर दिया। अब सवाल उठता है अरावली पर्वत श्रेणियों को, तो हेडिंग बनाइएगा, इसको ऐसे ही बना लीजिएगा, भारत के मैप को बनाइएगा और भारत के मैप को बनाने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे जब ये चीज़ें आप देखिएगा, वैसे मैं ऐसी इस तरीके से बना दे रहा हूँ तो आपके और भी स्पष्ट हो जाएंगे। और ऊपर वाले पार्ट को ही तो हमें लेना है, समझिएगा। यहाँ पे जब आप आएंगे ना, ये है गुजरात के पालनपुर से ले, इसको बोला जाता है अरावली पर्वत श्रेणी। लिखिएगा अरावली पर्वत श्रेणी। और इस अरावली पर्वत श्रेणी की जब हम बात करेंगे, इसका निर्माण प्री कैम्ब्रियन युगीन काल में हुआ था। लिखिएगा, इसका निर्माण जो है वो प्री कैम्ब्रियन काल में हुआ था। पाँच सौ छह सौ से लेकर के पाँच सौ सत्तर मिलियन वर्ष पूर्व हुआ था इसका निर्माण। ये दो बातें हो गया। यह, ये जो है आपका ये, ये कहा जाता है गुजरात के पालनपुर से दिल्ली रीच तक फैला है। गुजरात के पालनपुर से दिल्ली रीच तक फैला है। दिल्ली रीच तक क्या है, ये फैला है। क्लियर हुआ? ये लगभग 800 किलोमीटर में है। ये लगभग 800 किलोमीटर में प्रस-, प्रसारित है। ये बातें मैंने आपको क्लियर कर दिया। अब आगे चलिएगा। ये अरावली पर्वत से जुड़ी हुई बात अगर आपसे पूछा जाए, ये बात आप लिख लीजिएगा। गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली में प्रसारित है। लिख लीजिएगा गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली के क्षेत्रों में क्या है, ये प्रसारित है। ये चार पांच बातें जो है, ये चार पांच बातें आपसे क्या किया था, यहाँ पे प्रश्न आपसे पूछता है। अब आगे मैं लेके चलता हूँ, देखिएगा मैं थोड़ा सा मैप लूंगा। ये टॉपिक आपका कंप्लीट होता है। अगला पॉइंट आपके मैप को मैं लेके चलता हूँ, फिर मैप से आप समझेंगे, आपको समझ में आ जाएगा। देखिएगा, अभी इसको छोड़ दीजिए। यहाँ पर जब आप आएंगे तो इस पॉइंट पे जब आप आएंगे तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये जो पार्ट दिख रहा है आपको, that is called Western Ghat. Western Ghat का मतलब क्या होता है, इसको बोलते हैं पश्चिमी घाट, और ये इसको कहा जाता है पूर्वी घाट, इसको कहा जाता है पूर्वी घाट। तो जहां पर पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट दोनों मिलते हैं इस वाले पार्ट पर, that is known as Nilgiri की गांठ कहा जाता है। इसी को कहते हैं नीलगिरी की गांठ। तो जहां पे पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट मिलता है उसे नीलगिरी की घाट कहते हैं, और इसी पर जो है दोदा बेटा पाया जाता है। और याद रखिएगा ये सेकंड है, सेकंड नंबर, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी यही दोदा बेटा है। अभी मैं इसको लिखा दूंगा। और यहाँ पे जब आप चलेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा अन्नामलाई, अन्नामलाई कहा जाता है उसको।
अन्नामलाई ये दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है जो अन्नामुडी पर पाई जाती है, जो अन्नामुडी पर्वत पर पाई जाती है। ये बातें आप याद रखिएगा, ये चीजें आपको याद रहेगा। इसको कहा जाता है सह्याद्री। पश्चिमी घाट को सह्याद्री भी कहा जाता है, पश्चिमी घाट को, और प-, ये इसको साह्य पर्वतम भी कहा जाता है पश्चिमी घाट को। कहां पर? इसको हिम, इसको जो है कर्नाटक में कहा जाता है, कर्नाटक में साह्य पर्वतम के नाम से भी जाना जाता है। ये प्रश्न अगर आपसे आएगा तो आप इस प्रश्नों को आसानी के साथ कर लीजिएगा। ये जो आप देख रहे हो ये वाला पार्ट, ये लगातार कंटिन्यूअस है, जबकि आप पूर्वी भाग आप देख रहे होंगे ये कटा फिटा है। तो ये जो नीलगिरी की गांठ है ये आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको मिलेगा केरल, ये है तमिलनाडु, ये है कर्नाटक। तो नीलगिरी की गांठ किन किन राज्यों में है ये याद रखिएगा, केरल, कर्नाटक, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु में क्या है ये प्रसारित है, ये बात भी आपसे पूछा जाता है। अब सीरीज कई बार पूछा जाता है, इस सीरीज को मैं आपको लिखा देता हूँ। पप्पा से जुबान लड़ाती है, पालनी की पहाड़ी, पंचपतमाली की पहाड़ी, सेवराय की पहाड़ी, नल्लामलाई की पहाड़ी, इस तरीके से है। इस बात को भी मैं आपको यहाँ पर, इसको मैं इरेज करके आपको मैं यहीं पर क्या कर देता हूँ, इस बात को भी मैं आपको दिखला देता हूँ। देखिएगा, तो जब आप यहाँ पर जब आप जाओगे तो ये आपका ये वाली पार्ट और ये वाली पार्ट आप देख लिया। तो यहाँ पर आपको तो ये हो गया, दैट इज दक्षिण में इसको बोलते हैं कार्डमम की पहाड़ी, तमिलनाडु और केरल के सीमा पर है। कार्डमम मतलब इलायची की खेती के लिए प्रसिद्ध होता है। और यहीं पर आपको मिलेगा इसके यहाँ वाले पार्ट पे, इसी को बोलते हैं पालनी की पहाड़ी, पालनी की पहाड़ी कहा जाता है। अगला पॉइंट चलिएगा, तो पालनी की पहाड़ी, इसके बाद आपको मिलेगा पंचपतमाली की पहाड़ी, पंचपतमाली की पहाड़ी, इसको बोलते हैं पंचपतमाली की पहाड़ी। और इसके बाद जब आप जाओगे तो पंचपतमाली की पहाड़ी के बाद पालनी की पहाड़ी, पंचपतमाली की पहाड़ी, इसके बाद सेवराय की पहाड़ी।
और इसके बाद जब आप जाओगे तो इसके बाद वाली पार्ट पे जब हम लेके चलेंगे तो इसके बाद वाली पार्ट पर जब हम यहाँ पर जाएंगे तो ये होता है नल्ला मलाई की पहाड़ी, नल्ला मलाई की पहाड़ी, ये आंध्र प्रदेश के पास है। ये सीरीज भी कई बार पूछा जाता है। कार्डमम की पहाड़ी, दक्षिण की सबसे दक्षिणतम पर्वत कौन है? दक्षिण की, दक्षिण भारत की सबसे दक्षिणतम पर्वत यही कार्डमम की पहाड़ी है। इसके बाद पंचपतमाली की पहाड़ी, शिवराय की पहाड़ी पूछता है कहाँ पर है? तमिलनाडु में। ये चीज़ें आपका क्लियर हो गया। इतने ही बातें आपसे यहाँ पर पूछा जाता है। फिर इसके बाद ये वाला पार्ट है, इस पार्ट को मैं आपको दिखलाता हूँ, फिर दो तीन चीज़ें और आपसे यहाँ पर पूछा जाता है। तो लिखिएगा, इस बात को आप लोग लिखते चलिएगा। इस बात को मैं आपको विधिवत तरीके से मैं आपको नोट करवा देता हूँ ताकि आपको किसी प्रकार का कोई भी समस्या आपको न उत्पन्न हो। चलिएगा, कहाँ तक कराए थे? अरावली की पहाड़ी। तो लिखिएगा दक्षिण भारत की पर्वत श्रेणियाँ, और ये हेडिंग बनाइएगा और इसको आप लिखते चलिएगा जैसे मैं लिखा रहा हूँ। तो ये चीज़ें आप याद रखिएगा, ये बातें याद रखिएगा। अब इस तरीके से आप बना लीजिएगा। ये है आपका, इसको बोलते हैं नीलगिरी की गांठ, लिखिएगा। और नीलगिरी की गांठ में पहला पॉइंट लिखिएगा, यह केरल, तमिलनाडु और यहां मिलेगा आपको कर्नाटक, ये तीन राज्यों में फैला है। यहां पर नीलगिरी की घाट में पूर्वी और पश्चिमी घाट का मिलन होता है। पूर्वी और पश्चिमी घाट का यहाँ पर क्या है? मिलन है। ये क्या है? मिलन स्थल है। इस बात को भी आप समझिएगा। इसके बाद आपसे क्या कहता है, दोदा बेटा इसकी सर्वोच्च चोटी है।
दोदा बेटा इसकी सर्वोच्च चोटी है। क्लियर हुआ? ये तीन बातें मैंने आपको बता दिया, ये आपका क्लियर होना चाहिए। इसको बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं पश्-, इसको बोलते हैं पश्चिमी घाट, और इसको बोला जाता है पूर्वी घाट। क्लियर हुआ? पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, पूर्वी, पूर्वी घाट, और ये हो गया आपका पूर्वी घाट। अब इस बात को आप समझिएगा। अब सवाल क्या बनता है, यहां पे आता है अन्नामलाई, लिखिएगा अन्नामलाई। और ये अन्नामलाई क्या है, अगले पॉइंट पे लिख लीजिएगा और अच्छा रहेगा। अन्नामलाई ये दक्षिण भारत की, यह दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। और ये किस पे पाई जाती है? काट, ये अन्नामलाई अन्नामुडी पहाड़ी पर पाई जाती है। अन्नामुडी पहाड़ी पर पाई जाती है। पहला पॉइंट। ये प्रश्न अगर आएगा तो आप इस प्रश्न को आप क्या कर ला, आराम से इत्मीनान से अन्नामलाई वाले पार्ट को आप क्या कर लेना, सॉल्व कर लेना। यहाँ तक किसी प्रकार का कोई भी आपको समस्या उत्पन्न नहीं होना चाहिए। अगला लिखिए कार्डमम की पहाड़ी, और लिखिएगा कार्डमम की पहाड़ी। यह कार्डमम की पहाड़ी की जब हम बात करेंगे तो यह दक्षिण भारत की सबसे दक्षिणतम पर्वत चोटी है, द, द, पर्वत है। दक्षिण भारत की सबसे दक्षिणतम पर्वत पर्वत है। ये बात आपका क्लियर हो गया होगा। दैट इज कॉल्ड कार्डमम की पहाड़ी, इसी को कहते हैं इलायची की पहाड़ी। ये केरल और तमिलनाडु पर है। ये बातें मैंने आपको बताया, अन्नामलाई की पहाड़ी, कार्डमम की पहाड़ी। और एक पॉइंट आप लिख लीजिएगा जो मैंने आपको यहाँ पर बताया था, इसको मैप में ही आप बना लीजिएगा यहीं पर। जैसे जैसे बना रहे हैं वैसे वैसे बनाते चले जाइए, आपके सारे प्रश्न आपके सॉल्व होने लगेंगे। ये है आपका पश्चिमी घाट और यहाँ पर था आपका नीलगिरी की घाट और ये था आपका पूर्वी घाट और यहाँ पे था आपका कार्डमम की पहाड़ी। क्लियर हो गया। अब देखो दो बातें यहाँ पर देखो, यहाँ पे जब आप जाओगे तो ये एक मिलेगा आपका पंचपतमाली की पहाड़ी, पप्पा पालनी की पहाड़ी, इसके बाद आपको मिलेगा पंचपतमाली की पहाड़ी, पालनी की पहाड़ी, पंचपतमाली की पहाड़ी। इसके बाद आपको मिलेगा सेवराय की पहाड़ी और इसके बाद आपको मिलेगा नल्ला मलाई की पहाड़ी, नल्ला मलाई की पहाड़ी। ये चीज़ें आपको याद हो गया होगा। ये सीरीज आपसे पूछता है, इस सीरीज को भी आप याद रखिएगा। सेवराय की पहाड़ी कहाँ पाई जाती है? ये आपका तमिलनाडु में पाई जाती है। इस तरीके से प्रश्न आपसे पूछेगा तो आप इसको याद रखिएगा। पश्चिमी घाट को दो नामों से जाना जाता है, इसको बोलते हैं सह्याद्री और यहाँ पे बोला था साह्य पर्वतम भी कहा जाता है।
कर्नाटक में साह्य पर्वतम कहा जाता है और यहाँ पे सह्याद्री कहा जाता है। ये पश्चिमी घाट क्या है? कॉन्टिन्यूअस है, लगातार है। और यहाँ पर लिखिएगा ये पूर्वी घाट आपका कटा फटा है। पॉइंट भी क्लियर एवरीबॉडी? एनी प्रॉब्लम? किसी प्रकार का कोई भी समस्या आपको नहीं होना चाहिए। दो बातें और हमें इसमें समझना है इस टॉपिक में, और इस दो बातों को मैं फिर से आपको बता दूंगा। तो ये आपका अन्नामलाई कार्डमम पढ़ा दिया मैंने, फिर इसके बाद पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, नीलगिरी की गांठ मैंने आपको बता दिया, और इसके बाद अरावली की पर्वत श्रेणी भी मैंने आपको बताया, और यहाँ पर मैंने आपको बताया ये नंगा पर्वत ये कैसे किस तरीके से जाता है, और ये बातें आपको कंचनजंघा, ये सभी बेहतरीन बातें मैंने क्या कर दिया आपको यहाँ पर बता दिया। अब आगे चलिएगा, अब देखिएगा, अब सवाल उत्पन्न आपके सामने एक और होगा। चलिएगा मैप पर लेके चलता हूं, और मैप पर लेके जाने के बाद मैं आपको फिर से आपके पुराने जगह पर आऊंगा, फिर आपको लिखा करके कंप्लीट कर दूंगा। देखिएगा यहां पर आप देख रहे होंगे ये है आपका विंध्याचल, और ये आप देख रहे होंगे सतपुड़ा पर्वत। मैं पढ़ा रहा हूं अभी, नदी सिस्टम को मैं आगे आपको डिस्कस करूंगा, वहां से आपको कंफ्यूजन ना हो इसलिए मैं इसको अलग-अलग कर रहा हूं। विंध्यन पर्वत श्रेणी भांडेर भाभी बीच में ही होती है, तो विंध्यन, भांडेर और कैमूर ये तीन पार्ट में डिवाइड है। लिखिएगा, ये देखिएगा यहाँ पर ये तीन पार्ट में है। देखिए यहाँ पर लिखा भी है, इन्होंने साफ-साफ लिखा है, आप देखेंगे। ये वाला पार्ट कहा जाता है विंध्यन, पहला वाला पार्ट, ठीक है। दूसरा पार्ट आप यहाँ पे देख रहे होंगे जिसके कहा जाता है भांडेर, और यहां पर जब आप देखेंगे दैट इज कॉल्ड कैमूर। ये first, second, that is called third. पहला, दूसरा एंड तीसरा विंध्यन पर्वत श्रेणी, भांडेर पर्वत श्रेणी, कैमूर पर्वत श्रेणी, तीनों को मिला करके जो नाम दिया जाता है वो कहा जाता है विंध्य रेंज।
तो ये तीन पर्वतों की श्रृंखला है जो आपको यहाँ पर क्या करना पड़ता है, यहाँ पर आपको तीन पर्वतों की श्रृंखलाओं को आपको क्या करना पड़ता है, यहाँ पर देखना पड़ता है। विंध्य पहाड़ी ये तीन पार्ट में डिवाइड है, विंध्य पहाड़ी, विंध्यन पर्वत श्रेणी, भांडेर और कैमूर के रूप में डिवाइड है। कैमूर वही बिहार और यूपी के बॉर्डर पे, और ये आप विंध्यन देख रहे होंगे आप राजस्थान और एमपी के बॉर्डर। अब आगे इतनी बातें आपको समझ में आ गया होगा। इसी तरीके से आप अपने मैपिंग में भी आप बना लीजिएगा। और इसके बाद से जब हम बात करेंगे तो ये है आपका यहाँ पे सतपुड़ा, राजपीपला, महादेव, मैकाल, तीन नाम मिलेगा। मैं इसको इरेज कर रहा हूँ। और इसके नीचे जब आप आएंगे सतपुड़ा वाले पे, ये एक नाम ये और ये, ये दूसरा और ये थर्ड, इसको बोलते हैं राजपीपला। ये है आपका राजपीपला। यहाँ पे आप आओगे तो महादेव, और ये आपका जो नाम मिलेगा that is called, Rajpipla Mahadev, और ये है आपका मैकाले। याद करने का ट्रिक क्या है, यहाँ पर देख रहे होगे पांच शब्द है आपका, फिर उसके बाद आप देख रहे होगे चार शब्द यहाँ पर है और ये फिर तीन शब्द है। तो अर्थात ये बात आपको समझ में आ गई। और इसके ऊपर मैंने आपको पढ़ाया था विंध्यन, फिर मैंने पढ़ाया था आपको भांडेर, ये है आपका भांडेर, ये है आपका, अ, कैमूर, और ये है आपका that is called Vindhyan. तो ये पर्वत श्रृंखलाएं हैं, इस पर्वत श्रृंखलाओं को भी आपको याद रखना है। और एक बात और छोटी-छोटी पर्वत श्रेणियों से पूछा जाता है, उस छोटी पर्वत श्रृंखलाओं को ही बस हमें छोटा सा बताना है। लेकिन बहरहाल आप इस बात को जो है आप अपने कॉपी पेन में जो आपका मैप का जो लोकेशन आप कर रहे हैं अपनी बुक में आप उसको बना लीजिए। तो इस बात को भी मैं आपको क्या कर दूं, यहाँ पर भी आपको मैं ये बातें लोकेट करवाते चलूं, जिससे आपको किसी प्रकार का कोई भी समस्या आपको उत्पन्न न हो। तो चलिएगा, ये बातें आपको क्या करना है, ये ध्यान में रखना है और ये बातें भी आप याद रखिएगा। चलिएगा देखिएगा, तो इस बात को भी मैं आपको ऊपर वाले पार्ट को मैं नहीं ले रहा हूँ क्योंकि इसका कोई मतलब नहीं है लेने का, बस इतने ही बातों को आप याद रखिएगा। अब देखिएगा, तो यहाँ पर जब आप देखेंगे तो ये एक पार्ट आप यहाँ पे बना लीजिएगा, एक फिर दो और ये तीन, इस तरीके से बना लीजिएगा। इसको बोलते हैं विंध्यन और इसको बोलते हैं भांडेर और इसके बाद आपका होता है कैमूर।
ये क्लियर हो गया। और यहाँ पर आप इसके नीचे बना लीजिएगा, एक दूसरे कलर से बना लीजिएगा, रेड ले लेता हूँ, ये, ये वाला पार्ट और ये और ये वाला पार्ट। राजपीपला श्रेणी, राजपीपला श्रेणी, और इसको बोलते हैं हम लोग महादेव की श्रेणी, और इसको बोलते हैं राजपीपला महादेव। और यहाँ पर जब आप आएंगे तो राजपीपला महादेव, और ये है आपका कैमूर, अ, कैमूर कह रहे हैं, ये आपका है वो क्या बोलते हैं, ये इसको बोला जाता है, ये राजपीपला महादेव, और ये मैकाले है। ये बातें मैंने आपको बता दिया। एक बात और यहाँ बनता है गिर पर्वत श्रेणी, और एक बोला जाता है यहाँ पर मांडव श्रेणी। तो जब मांडव की बात करेगा तो ये मांडव श्रेणी जब आपसे पूछेगा, मांडव पर्वत, ये लिख लीजिएगा आपको, ये गुजरात और मध्य प्रदेश में है। और एक और बनता है गिर पर्वत श्रेणी, तो लिख लीजिएगा गिर पर्वत श्रेणी, ये आपका गुजरात में है। अब देखिए ये बातें मैंने आपको बता दिया। ये इस तरीके से प्रश्न भी आपसे परीक्षाओं में, आपके एग्जाम्स में आपके प्रश्न लगातार पूछे जाते हैं। अब एक बात और हमें समझना है, और उस एक बात को अगर आप समझ लेंगे, यहाँ पर ये है आपका प्यारा सा भारत, हम्म, बनाता हूँ बढ़िया सा, लास्ट में देखिएगा। तो यहाँ पर जब आप देखेंगे महाराष्ट्र में सतमाला की पहाड़ी और अजंता की पहाड़ी, बालाघाट की पहाड़ी, बालाघाट पहाड़ी, बालाघाट पहाड़ी, सतमाला की पहाड़ी, बालाघाट, सतमाला और अजंता की पहाड़ी।
ये कहाँ पर है? ये आपका महाराष्ट्र, यानी ये तीनों का जो लोकेशन आपका मिलेगा ये कहाँ पाया जाता है? ये महाराष्ट्र राज्य में पाया जाता है। ये महाराष्ट्र राज्य में क्या किया जाता है? ये पाया जाता है। तो ये था भारत की पर्वत श्रेणियां, और इस पर्वत श्रेणियों पर जो है ये बातें मैंने आपसे किया, और बात निकलेगी तो बहुत दूर तलक जाएगी। अभी तो हमने शुरुआत किया है, भारत के सामान्य परिचय आपको दिखलाया और भारत के पर्वत पे मैंने आपको कंप्लीट किया। ये चौथी क्लास थी हम लोगों की। इसके बाद प्रश्न और भी बनते हैं, जैसे मैंने आपको ये सभी बातें आपको डिस्कस किया। आप इसी सीक्वेंस के साथ मेरे प्यारे साथियों, आप इसी सीक्वेंस के साथ एक एक बात को आप बनाते चलिएगा। आपको दिख रहा होगा यहाँ से, तो ये दिख रहा होगा। इसी तरीके से आपको एक सीक्वेंस की तरह आपको पढ़ना है और कहीं किसी प्रकार का कोई समस्या आपको नहीं उत्पन्न होनी चाहिए। तो ये चीज़ें थी, मैंने आपको एक एक बात आपको क्लियर करा दिया, ताकि इसके बाद आपको जो भी समस्याएं आपको उत्पन्न नहीं होनी चाहिए। आप इत्मीनान के साथ पढ़िए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए, आनंद लेते रहिए और आप अपने लाइफ को जो है, आप अपने भविष्य को, सुनहरे भविष्य को निर्मित करिए। तो अपनी जो आज की जो क्लास है, इस क्लास को हम जो है अपनी इसी क्लास को अभी जो है इस क्लास को आज यहीं पे रोकेंगे। लगातार जो है थियरी अगर जिस तरीके से मैं आपको सिस्टमेटिक तरीके से बता रहा हूँ, अगर आप इस क्लास को लगातार पढ़ेंगे, लिखेंगे जिस तरीके से मैं लिखा रहा हूँ, और आप एक मैप ले लीजिएगा, कोई भी आप एटलस का मैप ले सकते हैं, स्टूडेंट का एटलस ले, या कोई भारत का कोई भी एटलस का मैप ले लीजिए, या आप जो है तीस रुपये का जो आता है आपका जो बड़ा सा चार्ट वाला पॉलिटिकल का मैप आता है और एक राजनीति वाला आता है, मैप कम से कम एटलीस्ट आप ले लीजिएगा, जिसको आप लगातार अगर आप देखेंगे तो आपके धीरे-धीरे जो प्रॉब्लम्स हैं वो आपके धीरे-धीरे प्रॉब्लम्स आपके क्या हो जाएंगे, सॉल्व होते चले जाएंगे। तो आज की जो क्लास है हम उसको यहीं पर रोकते हैं। Thank you, bye bye, take care.